कि अलो फ्रेंड्स मैं सिये पुनी जयान आपका स्वागत करता हूं आपके अपने युटूब चैनल पर दोस्तों आज की वीडियो में हम यह आपर सीखने वाले हैं मसमी रेश्टेशन आपको फीडियो पोस्ट मिलता है और सबसे बैटर इसका पॉइंट यह है कि यह आपको कराई हुई है वीडियो देख सकते हैं उद्द्यम रेश्टेशन इसको बोला जाता है उद्द्यम की ओफिसल वेबसाइट से करें कोई भी पेमिट आपको नहीं करनी होगी आप नोट कर लीजे मसमी रेश्टेशन को ही अब उद्द्यम रेश्टेशन सर्टिफिकेट कहा जाता है उद्द्यम रेश्टेशन सर्टिफिकेट ही आपका मसमी रेश्टेशन सर्टिफिकेट है इसी वेबसाइट पर करना है गवर्मेंट की ओफिसल वेबसाइट है फिर्यों पोस्ट तुरंत के तुरंत आपको यह रेश्टेशन सर्टिफिकेट मिलेगा www.udyamregistration.gov.in इसका जो लिंक है वो आपको वीदयो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा यहां पर आपको किलिक करना है सब के लिए यही अप्लाई होगा यहां पर इन्होंने बताया भी है कि जब आप किसी पार्णर कर रहे हैं तो किसी पार्णर का एंटर कर लिए यहां पर मैं अधार नंबर डालकर जो भी आधार में नेव हैं वह करके आपर वैलेट पर खिलिक करूंगा ओटीबी सब्मिट करूंगा कि कि इसके बाद प्रोसीड करना है अधार वेरिफाइए होने के बाद आपके बाद इस टाइप एक मैसे जाएगा अब यहां पर आपको जो है फरंटा टाइब आपको सलेक्ट करना है प्रोप्राइटर सबके लिए सेम प्रोसस रहेगा कोई अधर है तो आपको यहां पर स्लेक्ट करना है अभी हम जो फाइल करने वाले हैं तो उसके पाद्रिशिप का पैन आएगा जब हम बात करते हैं प्रोप्राइटर के के इसमें प्रोप्राइटर का यहां पर आपको सब्सक्राइब और तो फुद का पैन काट डालना जो अगया और नाम यहां पर एंटर करेंगे ठीक के बाद को पैन अबर क्लिक करने कबाद करनेगे इस टैप से पूर देडिल्स आजएगी पिर आपको एक शीचे गन्फरिंग करनी है कि आपके पास डिवेस आइडिया फाइल की है नहीं की ह यह data automatically आता है GST number का यहां पर आपको कुछ से एंटर करना होता है तो आप यहां पर yes कर दीजिए अभी GST number की mandatory requirement नहीं है पर yes करेंगे तो data automatically correlate हो जाएगा अभी यहां पर email ID mobile number यह active वाले देने हैं क्योंकि जब भी हम certificate generate करेंगे कोई चेंज करेंगे तो इसी number और इसी email पर OTP जाएंगे और यह आप multiple times कितने बार भी चेंज कर सकते हैं उसमें कोई भी attachment या फूफ लगाने की requirement नहीं आती है ठीक है तो अभी यहां पर number एक select कर लेते हैं और फिर उसके बाद जो है यहां पर basic details फिल करेंगे पूरा वीडियो में इंडितर बना रहिएगा तुरंट के तुरंट में आपर certificate भी download करूंगा आपको दिखा मुए अब उसके बाद यहां पर select करेंगे फिर उसके बाद जो है यहां पर gender select करना है फिर इसके बाद यहां पर address select करना है आप किसी भी address को unit कर सकते हैं अगर office का कोई address आपको अलग रखना है तो अलग रख सकते हैं तो यहां पर use करेंगे फिर उसके बाद यहां पर जैसे हम address select कर लेंगे यहां पर option आएगा get latitude and longitude यह mandatory हो गया है इसमें काफी हत्ता की चेंज आया है कि हम यहां पर location को भी Google map पर locate किया जा रहा है पर आपको क्लिक करने के बाद इस टाइप से अपसन आजाएगा फिर आपको यहां पर जो है आपकी जो लोकेशन है वो लोकेट कर देनी है तो एक जैक लोकेशन आप यहां पर एंटर कर सकते हैं यहां फिर जो भी आपका कोई back date डालना चाहते है वो भी आप यहां पर एंटर कर सकते हैं या फिर current date डालना चाहें वो भी ज्यान रखेगा multiple जो भी आपके registration से यहां पर यूज करिएगा bank details में जो आपका bank की detail हो यहां पर एंटर कर सकते हैं provider के case में क्या है कि आप अपने individual saving मिलेगा trading और non-trading का manufacturing करते हैं तो manufacturing सेलेट करिएगा उसके according ही certificate पर details आईगी तो सीज का आपको जहां रखना है अब यहां पर trading select कर रहे हैं तो आप अपने according सेलेट करेंगे फिर इसके बाद NIC code का यहां पर आपको problem हो सकते हैं तो आप आपका जो भी product या service है वो आप आप यहां पर search करेंगे ठीक है तो जासे मैं suppose कीजिए मैं यहां पर iron search करता हूं तो काफी सारे options मुझे मिल जाते हैं फिर इस पर click करेंगे तो उसके बाद जो details है वो select करनी है यहां पर ठीक है trading में जाना है फिर इसके बाद NIC code लेना है इस type से add करना है आपको जो भी आप आपका correct nature of business है वो आपको यहां पर select करना है इसके बाद यहां पर enter करना है number of employees तो इसके आपको जहाना करना है कि यहां पर इसके प्रोविजन स्वी एंप्लोई इसके बाद पर अप्लाइब होते हैं तो आपको दस से ज्यादा नहीं रहे है अगर एक्ट्वर में दस से ज्यादा है तो आप दूसरे एक्ट में भी आपको रिश्चिन लेने के requirement आती है ठीक है और यहां पर details करने के बाद आपके next step में आता है plant of machine डी जो भी आपकी WDB है वो आप यहां पर लिखेंगे last financial year 21-22 के लिए requirement आ रहे हैं 22-23 की requirement नहीं आ रहे है इसी टाइप से यह सारी value आपको यहां पर एंटर कर नहीं है अगर आपकी new form है तो सब डीटेल से आपको 0000 एंटर कर नहीं है अब यहां बार आपसे अधार रिश्टेशन के लिए भी बारे में पूछा जाएगा तो आपको सब को नो कर देना है आपको बता दूए रिश्टेशन से टिपिकर तुरंत के तुरंत जैनेट हो जाता है अगर आपने किसी को yes किया है तो अधार पोर्टल पर भी रिश्ट हो जाएगा उसको सेब करके लेना है फिर स्रेटिपिकेट भी अभी कर भी आपर डाउनलोड करेंगे तो यह आपका MSME का रिश्टेशन जैनेट हो चुका है इसमें कंफूइट मत होईएगा यहां पर उद्धियम लिखका हुआ है पर है यह MSME का रिश्टेशन इसको फोप बन पार यहां पर आगा डाउनलोड होगा क्या अपने बास रख लीजेगा इसमेट पर क्लिक क्लिक क्या प्रिंट का उप्शन आगया है यहां से प्रिंट करेंगे तो PDF में आपके बास हो जाएगा डारेक्ट भी आप सकते हैं इसको आप अपने पर लामिनेट कराकर रहा के स्ट्राइब है और इसन रेजिशन सर्टीफिकेट को आप कहीं पर भी उच कर सकते हैं यह ढगले हैं अब इसमें क्या है कि आपको शेयर जरू कीजेगा इसी टाइप यह सारे वीडियो मेरे यूटीब चैनल पर एविलेबल है आप वीडियो देखेंगे आपको बेनेफिट मिलेगा काफी सारे टाइप के रिश्टेशन मैंने आप अपर अपलोड किया है इसे जी एश्टी हो गया आपका उसके लाब आएसी कोड हो गया और लेबर लाइसेंस हो ग है अराश तर लेख़ मैंने रव क्ति साbon righteousness